अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इस वीडियो में एक्सरसाइज 1.3 के क्वेश्चंस 1 टू 40 हम सॉरी 9 टू 40 हम करेंगे, जो कि लिमिट्स के बारे में है limits at infinity. That means कि अगर आपने x को नेगेटिव Infinity को अप्रोच कराना हो तो फंक्शन का बिहेवियर क्या होगा, और अगर आपने x को पॉजिटिव Infinity तक पॉजिटिव Infinity तक अप्रोच कराना हो तो फंक्शन क्या बिहेवियर शो करेगा, ठीक है। तो पहले आप देखिए ये एक पॉलिनोमियल है, तो जब भी आपको पॉलिनोमियल गिवन हो, ठीक है, तो विदाउट फ्रैक्शन, तो आपने क्या करना है कि उसके जो सबसे हाईएस्ट पावर वाली टर्म होगी उसको डील करना है, बाकी की जो वैल्यू आएगी वो सारी इसके ऊपर डिपेंडेंट होगी। यहाँ पे हाईएस्ट पावर वाली टर्म है minus three x to the power five, तो आप बेशक उसी को चूज़ कर लें और उसी के ऊपर लिमिट अप्लाई कर दें। अब देखिए एक्स की पावर अगर पॉजिटिव है, ऑड है, तो आप Infinity जो भी होगी आप वहाँ पुट करेंगे तो पॉजिटिव की पावर ऑड पॉजिटिव देगा, और उसको आप नेगेटिव से मल्टीप्लाई करेंगे जब यहाँ पे है तो नेगेटिव Infinity बन जाएगा, ठीक है। अगर इन केस यहाँ पे नेगेटिव Infinity होता, एक्सक्यूज मी, तो इसकी पावर नेगेटिव, ठीक है, अब नेगेटिव Infinity की पावर ऑड हो तो उसका आंसर क्या आता है, नेगेटिव, तो वो नेगेटिव आप इस नेगेटिव के साथ मल्टीप्लाई करते तो आपका आंसर क्या आता, पॉजिटिव आता, ठीक है। अब नेक्स्ट वाले में देखिए इसमें हाईएस्ट पावर वाली टर्म क्या है, ये चीज़, यहाँ पे भी है Infinity, एक्स की पावर क्या है, ऑड है, और Infinity पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव की पावर ऑड लेंगे तो पॉजिटिव ही आएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे नेगेटिव आता तो यहाँ नेगेटिव की पावर ऑड, तो ये भी नेगेटिव बन जाता, ठीक है। तो यहाँ odd power infinity is again positive infinity, तो आपके पास पॉजिटिव Infinity आ जाएगा। और अगर पावर इवन हो तो नेगेटिव के अंदर फर्ज करो x approaches to negative infinity है, एक्स स्क्वायर या एक्स फोर, तो नेगेटिव Infinity की पावर जब भी इवन हो तो पॉजिटिव बन जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है स्क्वायर रूट के अंदर, तो लिमिट्स की प्रॉपर्टी है कि आप अगर फंक्शन का स्क्वायर रूट है या कोई भी इसकी पावर है तो आप लिमिट को उसके अंदर अप्लाई कर देते हो फंक्शन के ऊपर और वही पावर लिमिट के ऊपर लगा देते हो। तो ये स्क्वायर रूट एक्स की पावर वन ओवर टू है, तो हमने लिमिट को फंक्शन के ऊपर एक्स के ऊपर अप्लाई कर दिया, उसके बाद स्क्वायर रूट लिया, तो Infinity का स्क्वायर रूट भी क्या होगा, Infinity. इसी तरह नेगेटिव Infinity है, हमने अगेन अप्लाई कर दिया, चूँकि फाइव कांस्टेंट है, अगर हम इसको बाहर भी निकाल दें, यहाँ पे मैं लिखना भूल गया, five minus limit x approaches to minus infinity, तो यहाँ से क्या आएगा, नेगेटिव एक्स है, माइनस Infinity है, तो माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, तो फाइव प्लस पॉजिटिव Infinity का square root again positive infinity ही आएगा, ठीक है।
अब जब फ्रैक्शन की बात आती है तो आपने तीन चार दो रूल्स हैं इसके बारे में। एक रूल ये है कि आप जो है न्यूमरेटर का हाईएस्ट पावर वाला टर्म और डिनोमिनेटर का हाईएस्ट पावर वाली एक्स की हाईएस्ट पावर वाली टर्म को छोड़ दें, बाकी सबको डिलीट कर दें। तो देखिए इसमें से ये ख़त्म हो गया, ये ख़त्म हो गया, आपके पास दो हाईएस्ट वाली हाईएस्ट पावर वाली टर्म रह गई हैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में। तो देखिए ये एक्स एक्स के साथ कैंसिल हो जाता है, आपके पास सिंपल कांस्टेंट रह जाता है और इन एक्स जो है वो इसमें है नहीं, तो आप कांस्टेंट को एज इट इज़ लिख देते हैं। दूसरा तरीका ये कि जो डिनोमिनेटर की पावर होती है, सॉरी ये डोन एक्स की हाईएस्ट टर्म है वो क्या है, डिनोमिनेटर के अंदर एक्स पावर वन है, तो आप ऊपर भी और नीचे भी एक्स से डिवाइड कर दें, तो आपके पास सिंप्लीफाई होके क्या बन जाएगी, आपके पास सिंप्लीफाई होके बनेगी, ये बनेगा three x by x plus one over x divide by two x by x minus five over x. तो ये एक्स इसके साथ कैंसिल, ये एक्स इसके साथ कैंसिल, आपके पास रह जाएगा three plus one over x और यहाँ पर रह जाएगा two plus sorry two minus five over x. अब थ्री के ऊपर तो हम लिमिट अप्लाई नहीं करते, टू के ऊपर भी नहीं अप्लाई करते, तो लिमिट सिर्फ इन दोनों के ऊपर आएगी। तो three plus limit x approaches to infinity one over x और two minus limit x approaches to infinity five over x. तो anything divide anything divide by infinity क्या होता है, ज़ीरो। तो इस लिमिट की वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी, five divide by again infinity इसकी भी ज़ीरो आ जाएगी, तो अल्टीमेटली आपके पास वही चीज़ बनेगी। ठीक है, तो दोनों में से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं मेथड, क्योंकि ये वाला आसान है जो मैंने शुरू में किया, जो यहाँ पे किया हुआ है सोल्यूशन के अंदर, तो आप कोशिश करें किसी को कर दें। देखिए इसमें हाईएस्ट टर्म कौन सी है, फाइव एक्स स्क्वायर, और इसमें हाईएस्ट टर्म कौन सी है, टू एक्स स्क्वायर। तो आप दोनों बाकी सबको डिलीट कर दें, सिर्फ इन दोनों को रहने दिया, स्क्वायर स्क्वायर के साथ कैंसिल, आपके पास कांस्टेंट आ जाता है, यू अप्लाई दी लिमिट, जो कांस्टेंट के ऊपर अप्लाई नहीं होती थी इसलिए आपके पास वही कांस्टेंट आ जाता है। अब y approaches to minus infinity है। अच्छा, क्वेश्चन फिफ्टीन में limit y approaches to minus infinity three divide by y plus four है, तो इसमें हाईएस्ट पावर y की क्या है, y पावर ज़ीरो। जब सिर्फ कांस्टेंट होता है तो अगर आपके पास वेरिएबल है कोई तो वो वेरिएबल की पावर ज़ीरो होगी। तो हमने थ्री ले लिया, नीचे का हमने y ले लिया, थ्री और y आप इन्फिनिटी अप्लाई करें तो anything divide by infinity is zero. इसी तरह इस वाले में भी आप यही कर सकते हैं कि ऊपर वन ले लें, नीचे x ले लें, इन्फिनिटी अप्लाई कर दें।
अब इस वाले में ये और ये, ठीक है, तो अगेन एक्स एक्स स्क्वायर इसके साथ कट जाएगा, वन ओवर एक्स आ जाएगा विच इज़ ज़ीरो। अगेन इसमें ये कैंसिल कर दें, ये कैंसिल कर दें, ये निकल जाएगा, सॉरी नेगेटिव रहेगा, माइनस इसके साथ है, और एक्स ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, तो ये रह जाएगा। अब ये एक जो है फोर इसके साथ कैंसिल हो जाएगा, सिक्स कांस्टेंट है बाहर निकाल दिया, limit x to the power four के ऊपर अप्लाई कर दिया, दैट इज Infinity. देखिए इसका आंसर पॉजिटिव है, पॉजिटिव Infinity है, लेकिन ये नेगेटिव जब मल्टीप्लाई हो जाता है तो नेगेटिव बन जाता है। इसी तरह t x t approaches to minus infinity है, यहाँ ये टर्म रह जाएगी और ये बाकी डिलीट हो जाएंगी, कैंसलेशन होगी, क्यूब स्क्वायर के साथ कैंसिल होके वन आ जाएगा, माइनस टू कॉन्स्टेंट बाहर निकाल दिया, लिमिट इसके ऊपर अप्लाई कर दी, and again this is minus two और ये limiting approach to minus infinity है तो दिस बिकम्स पॉजिटिव। यहाँ पे ये टर्म रह जाएगी एंड ये cube cancels out, minus one over x minus one over seven, तो answer is minus one over seven. Constant के ऊपर तो अप्लाई नहीं होती, अप्लाई होके वही चीज़ इनफैक्ट आती है। इसमें हाईएस्ट टर्म ये, हाईएस्ट टर्म ये, दोनों cancels out, you get a constant, ठीक है। अब जब बात आती है, चलो ये तो क्यूबिक रूट है, क्यूबिक रूट के अंदर दोनों ही है, तो इसमें हाईएस्ट पावर वाली टर्म ये है और ये बाकी सारे निकल जाते हैं कांस्टेंट। तो अगेन आपके पास वही cubic root of minus five over eight, या अगर इस एट को स्क्वायर क्यूबिक रूट से निकाल दो तो क्या बन जाएगा टू, और ये आप माइनस भी बाहर निकाल सकते हो क्योंकि three times of minus is again minus, तो ये बाहर भी निकाल सकते हो, अंदर हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि क्यूबिक रूट है। अगेन क्यूबिक रूट में इसमें हाईएस्ट पावर ये है और इसमें हाईएस्ट पावर ये है, और then you can see the rest of it. अब जब स्क्वायर रूट की बात आती है, ठीक है, और एक के ऊपर हो, दोनों के ऊपर ना हो, तब आपने क्या करना है कि आपने वो मेथड अप्लाई करना है, क्योंकि इसमें आप डिवाइड करते हो इस वाले नंबर से, ठीक है, एक्स के मॉड से। अब ये एक्स है ना, तो डिनोमिनेटर में हाईएस्ट पावर क्या है, एक्स। इसके नेगेटिव और पॉजिटिव डिपेंड करता है कि कब हमें नेगेटिव चाहिए, कब हमें पॉजिटिव चाहिए। तो इसीलिए जब आप x approaches to minus infinity करते हो, ठीक है, तो हम x नेगेटिव लेते हैं जब जीरो से इस तरफ वाला हो, तो इसीलिए x approaches to minus infinity और स्क्वायर चूंकि माइनस एक्स का square again is x square, तो हमने यहाँ पे माइनस माइनस एक्स से डिवाइड किया, इसको भी माइनस एक्स से डिवाइड किया। ऊपर चूंकि स्क्वायर रूट है, बल्कि यह कि एक्स स्क्वायर है स्क्वायर रूट के अंदर, तो वो क्या होता है प्लस माइनस एक्स, ठीक है। तो अगर मैंने इसको इनसाइड लेके जाना हो तो इसकी वैल्यू क्या होगी, एक्स स्क्वायर होगी ना। अगर मैं बाहर डिवाइड करता हूँ एक्स तो स्क्वायर रूट के अंदर क्या डिवाइड करूँगा, एक्स स्क्वायर, क्योंकि एक्स स्क्वायर से ही आता है, एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट लेने से एक्स आता है। तो इसलिए जब स्क्वायर रूट के अंदर आपने करना हो, एक्स मल्टीप्लाई करना हो, तो स्क्वायर रूट के अंदर क्या होगा, एक्स स्क्वायर। इसीलिए हमने यहाँ पे क्या स्क्वायर रूट के अंदर एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर दिया। तो ये कैंसलेशन हो जाएगी, आपके पास रह जाएगा। ये देखें हमने कब करना था, जब x is less than zero, जब x is greater than zero maybe the value is different. जब आप ज़ीरो से दूसरी साइड पे जाएंगे इस तरफ, अब हम नेगेटिव Infinity की तरफ जा रहे हैं जब x zero से छोटा है, तो ये आप वैल्यू पुट कर दें, you get these things. Limit five और माइनस वन के ऊपर तो अप्लाई नहीं होता, और इसके ऊपर अप्लाई कर दें, माइनस टू कॉन्स्टेंट बाहर निकाल दिया और ये minus three and one over x square and one over x again हमने कहा था कि anything divide by infinity is zero. तो आपके पास यहाँ स्क्वायर रूट फाइव आ जाएगा और ये माइनस यहाँ से भी ज़ीरो आ जाएगा, यहाँ से भी ज़ीरो आ जाएगा, यहाँ से भी zero. Square root five divide by minus one becomes minus square root five. तो हमेशा याद रखें कि जो आपने स्क्वायर रूट के बाहर जो नंबर आप डिवाइड करते हो, ठीक है, उसका उसके स्क्वायर से आपने डिवाइड करना है, उसी का स्क्वायर डिवाइड करना है स्क्वायर रूट के अंदर, ठीक है, ये वाला। तो चाहे वो जो भी नंबर हो, अगर आप नीचे एक्स स्क्वायर करते हैं, अगर आप यहाँ पे एक्स स्क्वायर से डिवाइड करते हैं तो स्क्वायर रूट के अंदर वो क्या होगा, एक्स पावर फोर। तो ये चीज़ आपने जहन में रखनी है। और देखिए नेक्स्ट वाले में अगेन सेम ही चीज़ है, थोड़ा सा साइड उनने चेंज किए कि now they are going towards positive infinity. अब ज़ीरो से ग्रेटर, जब x की वैल्यू क्या है, ग्रेटर देन ज़ीरो है, तो अब हम पॉजिटिव x से डिवाइड करें, ठीक है। अब पॉजिटिव का स्क्वायर भी अगेन पॉजिटिव स्क्वायर ही होगा, तो यहाँ पे सिर्फ वैल्यू क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे जब आप पॉजिटिव से डिवाइड करते हो तो यहाँ प्लस वन आएगा। बाकी सेम ही क्वेश्चन है। <clears throat> अब इसमें भी देखें, हम डिनोमिनेटर का, का हाईएस्ट पावर क्या है, वाई स्क्वायर है, लेकिन स्क्वायर रूट के अंदर है तो स्क्वायर रूट से बाहर निकलेगा वाई, तो क्या होगा, इसकी पावर क्या बनेगी, प्लस माइनस वाई। क्योंकि हम नेगेटिव Infinity की तरफ जा रहे हैं तो इसीलिए हम नेगेटिव वाई लेंगे, तो नीचे भी नेगेटिव वाई उसका स्क्वायर लेंगे तो वाई स्क्वायर हो जाएगा, उससे डिवाइड करते हैं दोनों को, और ऊपर भी नेगेटिव वाई से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, तो जब आप इसको सिंप्लीफाई कर दें, लिमिट अप्लाई कर दें, इसकी लिमिट इसकी लिमिट ज़ीरो हो जाएगी, आपके पास वन और स्क्वायर रूट वाई आ जाएगा। इसी तरह अब ये पॉजिटिव Infinity की तरफ जा रहा है तो y should be greater than zero, which means positive होना चाहिए, तो हम ऊपर नीचे पॉजिटिव वाई से डिवाइड कर देते हैं। अगेन इसके ऊपर लिमिट, इसके ऊपर लिमिट क्या आ जाएगी, ज़ीरो आ जाएगी, और आपके पास माइनस वन और स्क्वायर रूट सिक्स आ जाएगा। अब देखिए जो स्क्वायर की बात की थी, अब यहाँ डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर है, तो आप एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे नीचे, और चूंकि ऊपर स्क्वायर रूट है तो उसके अंदर हमने क्या किया, x to the power four से डिवाइड किया, क्योंकि हम जिससे भी नीचे डिनोमिनेटर में डिवाइड करते हैं ऊपर स्क्वायर रूट के अंदर हम उसको उसके पावर से डिवाइड करते हैं। तो एक्स स्क्वायर की पावर टू से क्या है, एक्स पावर फोर। अगेन फिर वही आपके पास चीज़ें आ जाती है, लिमिट अप्लाई कर दें, इसके ऊपर भी इसके ऊपर भी, इन दोनों की लिमिट ज़ीरो आ जाएगी, आपके पास स्क्वायर रूट थ्री आ जाएगा। X approaches to positive infinity, क्योंकि ये स्क्वायर है, नीचे जो हम डिवाइड कर रहे हैं वो एक्स स्क्वायर है, तो एक्स स्क्वायर एक्स चाहे आप पॉजिटिव लें चाहे आप नेगेटिव लें, square again makes it positive. तो एक्स स्क्वायर से डिवाइड किया, एक्स स्क्वायर से डिवाइड किया, एक्स फोर से, एक्स फोर से, एक्स चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, दोनों केसेस में क्या होगा, सेम आएगा, and you get the same value. अब अगर इस तरह की सिचुएशन आ जाए, इसमें आप पुट करेंगे Infinity तो Infinity आंसर आएगा, इसलिए यू कैन यू रैशनलाइजेशन, यहाँ पे जो फंक्शन दिया होगा स्क्वायर रूट के अंदर और विदाउट स्क्वायर रूट के अंदर, उसके दरमियान में जो साइन होता है उसके एडिटिव इनवर्स, मीन अगर ये पॉजिटिव है तो नेगेटिव, और अगर ये नेगेटिव है तो उसका पॉजिटिव, तो चूंकि ये नेगेटिव है उसका एडिटिव इनवर्स क्या है, पॉजिटिव यहाँ पे, तो उसी नंबर से विद एडिटिव इनवर्स यहाँ पे पॉजिटिव लिख के उसे मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दें, तो ये आपके पास ए प्लस बी और ए माइनस बी वाला फार्मूला रह जाएगा, a minus b a plus b, तो ये बन जाएगा a square minus b square. अब ये देखिए पहले का स्क्वायर माइनस फिर दूसरे एक्स का स्क्वायर, और ये वन टाइम ये चीज़ एज इट इज़ आ गई। अब स्क्वायर ये स्क्वायर रूट के साथ कट जाएगा, तो आपके पास एक्स स्क्वायर प्लस थ्री आ जाएगा और यहाँ माइनस एक्स स्क्वायर, ये देखिए कैंसिलेशन हो गई, आपके पास सिंप्लीफाइड आ गया three over square root x square plus three minus x, और अगेन आप नीचे Infinity अप्लाई करेंगे तो three divide by infinity is zero. इसमें भी आपने ही करना है, यहाँ पे नेगेटिव है तो उसका एडिटिव इनवर्स पॉजिटिव है, उसी number same exactly same expression से विद पॉजिटिव मल्टीप्लाई डिवाइड किया, a minus b whole square का फॉर्मूला अप्लाई किया, सिंप्लीफाई किया, कैंसिलेशन हो गई, अब ये चीज़ आ गई है। <clears throat> अब इसमें अगेन आपने वही करना है कि आपने ऊपर नीचे एक्स से ऊपर एक्स से डिवाइड करेंगे क्योंकि नीचे एक्स स्क्वायर है मीन्स एक्स है, और चूंकि यहाँ पे एक एक्स्ट्रा एक्स भी है स्क्वायर रूट के अंदर भी है। अच्छा, अब इसमें देखें limit x approaches to positive infinity, यहाँ माइनस थ्री एक्स है, लेकिन डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर स्क्वायर रूट के अंदर भी है और एक्स बाहर भी है, और बाहर वाला एक्स क्या है, पॉजिटिव है, तो इसीलिए हम पॉजिटिव एक्स से डिवाइड करेंगे। तो पॉजिटिव एक्स से ऊपर और नीचे डिवाइड किया तो स्क्वायर रूट के अंदर वो स्क्वायर एक्स स्क्वायर होगा। सिंप्लीफाई किया, अब लिमिट अप्लाई कर दें, इसके ऊपर अप्लाई नहीं होता एज इट इज़ आएगा, इसके ऊपर अप्लाई नहीं होगा एज इट इज़ आएगा, इसके ऊपर अप्लाई करेंगे तो जीरो आ जाएगा और वन के ऊपर भी एज इट इज़। तो आप सिंप्लीफाई कर दें, you get the answer is minus three over two. अब ये एक्सपोनेंशियल की जब बात आती है तो आप सिंपली अप्लाई कर दें, वन के ऊपर अप्लाई नहीं होता एज अ कांस्टेंट, तो इसके ऊपर अप्लाई कर दिया, इसके ऊपर अप्लाई कर दिया। अब देखें e to the power x है, जब आप नेगेटिव इन्फिनिटी अप्लाई करते हैं तो ई की पावर जब नेगेटिव हो, ठीक है, तो हम उसको लिखते हैं वन डिवाइड बाय, इसका रेसिप्रोकल लेते हैं, so one over e to the power positive infinity हो गया, और e to the power positive infinity किसके इक्वल होता है, इन्फिनिटी के इक्वल होता है, so one divide by infinity किसके इक्वल होगा, जीरो के इक्वल। तो जब भी आपके पास x approaches to negative infinity हो, e to the power x क्या होगा, जीरो आएगा। तो one minus zero, one plus zero gives you one. अच्छा, अब नेक्स्ट अगेन सेम चीज़ है, लेकिन e to the power x, e, uh, x approaches to positive infinity है, तो अब इसमें करेंगे तो ये बन जाएगा e to the power positive infinity is infinity। इसीलिए हमने इसके साथ क्या करना है, वही चीज़ हम x के साथ करते थे, यहाँ e की पावर x जो है डिनोमिनेटर में उसी से ऊपर और नीचे डिवाइड कर दें, तो ऊपर वन को भी डिवाइड कर दिया, e to the power x को भी कर दिया, इसको भी कर दिया, इसको भी कर दिया, e to the power x as it is आ जाएगा, यहाँ से वन आ जाएगा, ये एज इट इज़ आएगा, यहाँ से वन आ जाएगा। अब हमें अभी पहले ही किया था कि one over e to the power x when x approaches to infinity, one over e to the power infinity is zero, तो अब आप लिमिट अप्लाई कर दें, लिमिट इसके ऊपर अप्लाई करेंगे, ये माइनस वन तो एज इट इज़ आएगा, ये वाला प्लस वन एज इट इज़ आएगा, और इसके ऊपर लिमिट अप्लाई कर देंगे, तो one over e to the power infinity किसके इक्वल होता है, जीरो, अभी हमने ऊपर शो किया, तो आपके पास आंसर आ जाएगा माइनस वन। अब इसमें आप क्या करते हैं, e to the power x again ऊपर और नीचे डिवाइड कर देते हैं, इधर भी डिवाइड कर दिया, इधर भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ से कैंसिल होके वन आ गया, यहाँ से अब e to the power minus है, जब इसको नीचे लेके जाएंगे तो बेसिस विल बी सेम, आप पावर्स को ऐड कर देते हैं तो that becomes e to the power two x. इसी तरह इसमें भी यही काम करेंगे तो ये भी बन जाएगा e to the power two x. अब अगेन इसके ऊपर लिमिट अप्लाई करेंगे तो one over e to the power infinity is what, zero, one over e to the power infinity is zero, जो ऊपर हमने किया, तो you get the answer. Similar question है विद नेगेटिव इन्फिनिटी, तो वहाँ पे पॉजिटिव था, हमें क्या चाहिए था? One over e to the power infinity, ठीक है। जब नेगेटिव हो तो हमें क्या चाहिए? E to the power infinity, क्योंकि sorry e to the power x हमें चाहिए, क्योंकि ये जब इसके ऊपर हम Infinity अप्लाई करते हैं तो ये नीचे आ जाता है and that gives us zero. तो जब x approaches to negative infinity हो हमें e to the power x चाहिए टू गेट ज़ीरो, और जब पॉजिटिव Infinity हो तो हमें e to the power one over x चाहिए, ठीक है, टू मेक इट ज़ीरो। तो अब यहाँ पे e to the power minus x से डिवाइड कर दे दोनों ऊपर नीचे, ठीक है, तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे ये कैंसिल, ये कैंसिल, वन आ जाएगा दोनों से। इस नेगेटिव को ऊपर लेके जाएंगे तो e to the power two x बन जाएगा, ये भी e to the power two x बन जाएगा। अब हमने ऊपर स्टार्ट की एग्जाम क्वेश्चन में यही किया था कि e to the power two x when x approaches to negative infinity that becomes e to the power minus infinity, और ये अब इसको रेसिप-, इसका रेसिप्रोकल लेंगे तो one over e to the power infinity और one over infinity is what, zero. तो ये दो चीज़ें आपने जहन में रखनी है। जब आप x को अप्रोच करते हैं माइनस Infinity को, ठीक है, तो आपके पास e to the power x आना चाहिए, that will give you zero. और अगर आप x को अप्रोच करते हैं पॉजिटिव Infinity को तो आपके पास e power minus आनी चाहिए, that will make it zero, ठीक है। अब नेचुरल लॉग जो है, अगर आप उसको देखें नेचुरल लॉग के अंदर, ये नेचुरल लॉग का जनरल फंक्शन है, ये ब्लैक वाला ग्राफ, ठीक है। तो जब आप पॉजिटिव एक्स को अप्रोच करते हैं तो आपका आंसर क्या आता है? पॉजिटिव Infinity, ठीक है। और जब आप नेगेटिव एक्स को अप्रोच करते हैं, बल्कि नेगेटिव एक्स को नहीं, जीरो तक, जब आप जीरो को अप्रोच करते हैं what do you get? Negative infinity. लेकिन यहाँ पे फंक्शन दिया हुआ है वन ओवर एक्स का, तो natural log of one over x क्या है? जब आप इसी का लें तो ये रेड वाला, जब आप पॉजिटिव Infinity को अप्रोच करते हैं तो the answer is positive infinity, sorry negative infinity, नीचे आ रहा है ना। जब आप नेगेटिव Infinity को अप्रोच कर रहे हैं तो y की वैल्यू देखें कहाँ जा रही है, नेगेटिव को, तो you get negative Infinity, ठीक है। Generally natural log of x, जब आप x को Infinity को अप्रोच करते हैं तो आपका आंसर भी Infinity आता है, लेकिन जब आप पॉजिटिव Infinity को अप्रोच करें और x का रेसिप्रोकल ले लें तो ऑब्वियसली वो नेगेटिव पे चला जाता है। इसी तरह स्क्वायर का भी हो तो इट डजेंट अफेक्ट, क्योंकि anything by infinity is what again infinity. और अगर आपने इसको Infinity के लिहाज से देखना है तो natural log of infinity, natural log of zero is infinity, natural log of zero is infinity. But कौन सी Infinity है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है, वो आपको यहाँ से समझ आएगी। ठीक है, तो आपने देखना होगा ये कि यहाँ से किस तरह लिखना है कि पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा। और जब आप इसी चीज़ को ज़ीरो को अप्रोच करें, यहाँ पे ब्लैक ग्राफ से आपको नज़र आ रहा है, ठीक है, बल्कि सॉरी रेड से नज़र आ रहा है, जब आप पॉजिटिव को ज़ीरो को अप्रोच करते हैं पॉजिटिव साइड से, नेगेटिव साइड से तो है ही नहीं, तो तब क्या होगा, ये पॉजिटिव Infinity की तरफ जा रहा है। तो एट द एंड आपका नेचुरल लॉग ऑफ ज़ीरो आता है, ठीक है, <coughs> excuse me, natural log of zero आता है, लेकिन natural log of zero positive infinity आएगा या नेगेटिव Infinity आएगा, वो आपको इसके ग्राफ से समझ आएगा। ठीक है, बल्कि यहाँ पे भी दिया हुआ है 39 में। अब ये कुछ फार्मूले हैं जो आप लोगों ने बुक में पढ़े हुए हैं, ठीक है। Natural limit x approaches to positive infinity one plus one over x, मतलब यहाँ पे जो भी चीज़ हो, जिस जो भी चीज़ नहीं, जिसको आप, जिसकी लिमिट को आप अप्रोच करा रहे हैं वो, और उसी तरह का एक्सप्रेशन यहाँ भी होना चाहिए। अब अगर यहाँ पे x है तो यहाँ पे भी x होना चाहिए, अगर यहाँ 2x है तो यहाँ पे भी आपने 2x बना देना है, अगर यहाँ x स्क्वायर है तो यहाँ भी x स्क्वायर होना चाहिए। ठीक है, अगर नीचे यहाँ पे x प्लस वन है तो इधर पावर में भी, भी x प्लस वन होना चाहिए। ठीक है, तो अगर ये सिचुएशन हो तब आप क्या करते हैं कि आप ये फार्मूला अप्लाई करते हैं जो कि पेज 90 के ऊपर है, और वो है कि ये किसके इक्वल होता है, एक्सपोनेंशियल के इक्वल होता है। चाहे यहाँ पे कुछ भी हो, x हो one over x power x हो, one over x square power x square हो, one over x plus one power x plus one हो, कुछ भी हो, इसका आंसर क्या आता है, ई। अब इसको देखें, ये one plus one over x to the power minus x है। हमने कहा था कि ये क्या होना चाहिए, पॉजिटिव एक्स। अब इसको हम पॉजिटिव कैसे कर सकते हैं कि इसको अगर हम इसकी पावर की जो नेगेटिविटी है उसको बाहर निकाल दें, one plus one over x to the power x, इसको हम लिख सकते हैं ना कि एक्स इंटू माइनस वन। तो अभी एक्स वाला मैंने अंदर रहने दिया, इसको माइनस कर दिया। अब इसको मैं दोबारा मल्टीप्लाई करूँगा तो वही चीज़ बन जाएगी। तो फिर आप लिमिट अप्लाई कर दें, पावर में हमने कहा था कि पावर आप बाहर ले लें, लिमिट को अंदर अप्लाई कर दें, तो ये लिमिट अंदर अप्लाई कर दी। अब इसका आंसर हमें पता है क्या है, एक्सपोनेंशियल, ये power minus one as it is आ जाएगी, तो ये बन जाएगा exponential to the power minus one.